हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। तो आज मैं आप लोग के साथ एक मीठी रेसिपी शेयर कर रही हूँ फ्रेंड्स, जो ब्रेड से बनाया हुआ है और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और जैसे कि होता है ना कि अचानक से कभी मीठा खाने का दिल करे तो ये रेसिपी आप झटपट से बना सकते हैं। और ये बहुत ही जल्दी बन भी जाती है, खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो बच्चों को भी पसंद आएगा और सभी को पसंद आएगा। तो आप लोग भी एक बार ज़रूर से ट्राई करके देखिएगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देखिए मैंने लिया है ब्रेड, उसको इस तरीके से कट कर लिया है। अगर आप चाहें तो कोई और भी शेप में कट कर सकते हैं, लेकिन मैंने ना इसी तरह कट किया है। तो इस तरह से कट कर लेंगे और उसके बाद ना फ्रेंड इसको फ्राई करना है। तो अगर आप चाहें तो इसको डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे हल्का सा ऑयल लगाकर ही इसको हल्का हल्का सेकूँगी। यहाँ पे ले लिया है चीनी, एक कटोरी है, एक कटोरी से थोड़ा सा कम ही है फ्रेंड्स। तो उसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। उसके बाद इसको ना फ्लेम हाई करके इसको चीनी को पकाना है। मतलब इतना सा पकाना है कि चीनी घुल जाए और मतलब घुल जाए और इसकी चाशनी ना, ना वो गाढ़ी टाइप पर हो जाए। तो उसमें ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे फ्रेंड्स। तो उधर मैंने उसे रख दिया है चीनी घुलने के लिए और इधर क्या किया है, थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल डाला है और उसमें मैं ब्रेड को डालकर इस तरीके से सेकूँगी फ्रेंड्स। अगर आप चाहें तो इसे घी में भी सेक सकते हैं। तो घी में सेकने से ना इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आ जाता है, लेकिन मैं इसे रिफाइंड ऑयल में ही सेक रही हूँ फ्रेंड्स। इस तरह से अलट पलट करके इसको सेक लेंगे। ये बहुत जल्दी से सीख भी जाती है फ्रेंड्स और बहुत जल्दी बन जाती है, कोई टाइम नहीं लगता है, झटपट से बन जाता है। दस मिनट में लगभग बनकर तैयार हो जाएगा। तो बस इसको देख लीजिए, मैं इस तरीके से सेक रही हूँ फ्रेंड्स और उधर मैं चाशनी भी देख रही हूँ। तो चाशनी अभी नहीं हुआ है, लेकिन अब हो जाएगा क्योंकि चीनी ना घुल जाएगी तुरंत, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा चीनी घुलने में, फ्लेम को हाई ही रखा है ना, इसी तरीके से। इधर मैं ब्रेड भी सेक रही हूँ फ्रेंड्स और यहाँ पे देखिए चीनी घुल गई और चाशनी गाढ़ी हो गई थी, तो मैंने उधर गैस ऑफ कर दिया फ्रेंड्स। यहाँ पे क्या किया है कि मैंने लिया है एक कप के करीब दूध। दूध ज़्यादा कम ब्रेड जिस तरह होगा ना उसी के अन, मतलब इससे लेंगे कि उतना में ब्रेड जो है ना वो मतलब ब्रेड ब्रेड को ऐसे करके इसमें डुबोना है फ्रेंड्स। तो इसमें इतना सा डालना है दूध की, ज़्यादा फिर बचेगा तो फिर वो कलर वाला है ना तो वो बर्बाद हो जाएगा। तो इसमें क्या करेंगे ना कि जाके ये देखिए इस तरीके से करके ना इसको डुबो डुबो कर मतलब पूरे ब्रेड को भिगो कर इस तरीके से इसको इस तरीके से सजाते जाना है, मतलब एक प्लेट में निकालते जाना है इसको, जिस तरीके से भी रख सकते हैं। मैं इस तरीके से थोड़ा अच्छा लगेगा ना देखने में, इसी के लिए। और सारे ब्रेड को इस तरीके से डुबो डुबो कर और सबको एक, सबको इस तरीके से सजा दूँगी फ्रेंड्स। और इसमें ना दूध भी ज़्यादा नहीं बचा और अगर जैसे कभी होता है ना कि जैसे कि घट गया तो मैं फिर से इसमें थोड़ा सा कलर डालकर फिर से कर लूँगी, इसलिए ज़्यादा दूध को शुरू में डाला नहीं था, बस एक कप के करीब ही लिया था। तो यहाँ पे देखिए दूध पूरा हो गया था, मतलब थोड़ा सा एक चम्मच के करीब बचा था, ज़्यादा नहीं बचा था फ्रेंड्स। और यहाँ पे ना चाशनी हो गई है गाढ़ी, मतलब तैयार हो गई है और ठंडी भी हो गई है। तो बस इस तरीके से गाढ़ी गाढ़ी चाशनी को उस पर डाल दिए, पूरी मतलब पूरे ब्रेड को पे डाल देना है और ताकि पूरे ब्रेड में अच्छी तरीके से, मतलब पूरे ब्रेड में चला जाए अच्छे तरीके से। और फिर यहाँ पे उस पर मैंने डाल दिया है नारियल का बुरादा। तो अगर आप चाहें तो कोई भी ड्राई फ्रूट्स वगैरह डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे सिर्फ नारियल का बुरादा डाला है फ्रेंड्स, इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। और ये देखिए देखने में कितनी अच्छी लग रही है, खाने में भी एक नंबर टेस्टी। तो फिर मिलते हैं, बाय।